जय हिंद दोस्तों, rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस video में मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां दूंगा। चलते हैं पहली जानकारी की तरफ। दोस्तों एक फॉर्म है डीपीडीओ ट्रेजरी का, ये है life certificate को लेके। दोस्तों एक जगह ये शेयर हुआ था जिसमें पेंशनर पूछ रहे थे कि इसमें पीएस नंबर या फिर टीएस नंबर का मतलब क्या है। दोस्तों जो ट्रेजरी या फिर डीपीडीओ के थ्रू pension ले रहे हैं पेंशनर, तो उनको अपना life certificate एक फॉर्म के रूप में देना पड़ता है। तो जैसा कि ये फॉर्म है, इसमें पीएस का मतलब होता है पेंशनर सीरियल नंबर और टीएस का मतलब होता है ट्रेजरी सीरियल नंबर। तो उसमें ये मेंशन करेंगे और लिख देंगे कि आज की डेट तक ये जीवित हैं। तो फिर इस तरीके से अपना ये life certificate सबमिट कर सकते हैं जो ट्रेजरी के थ्रू या फिर डीपीडीओ के थ्रू pension ले रहे हैं पेंशनर। तो दोस्तों अगर आप स्पर्श के थ्रू pension ले रहे हैं तो आप भी लॉगिन करके अपनी ड्यू डेट चेक कर लीजिए, कहीं आपकी सितंबर में तो अपडेट नहीं है, कहीं आपकी नवंबर में तो अपडेट नहीं है। तो जिस महीने आपका ड्यू होगा तो उससे पहले, उस डेट से पहले आप अपना life certificate सबमिट करेंगे, चाहे तो डिजिटली या फिर मैनुअली। तो ये पेंशनर थे डीपीडीओ या फिर ट्रेजरी के, तो ये फॉर्म है, तो इस फॉर्म के जरिए अपना life certificate सबमिट करेंगे। यहाँ पे सिग्नेचर, यहाँ पे name, designation of authorised officer attested कराएंगे और फिर ये सबमिट कर देंगे। चलते हैं अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। फिर दोस्तों एक पेंशनर है जो है ex warrant officer V K S Rawat, इनको जवाब आया है PCDA की तरफ से। किस चीज का जवाब है? इन्होंने शिकायत डाली थी, पूछा था regarding non grant of ex group pay बासठ सौ रुपए फॉर द पेंशनरी बेनिफिट, यानी पेंशनर्स को एक्स ग्रुप पे बासठ सौ रुपए का लाभ नहीं दिया जा रहा। जो orop 2 जो अलग-अलग टेबल बनाई, टेबल नंबर 7, टेबल नंबर 8, तो उसके रिगार्डिंग PCDA ने कुछ खास जवाब नहीं दिया है। इन्होंने ये बता दिया कि 2016 के बाद जो आए उनके लिए अलग टेबल है, जो 2016 से पहले आए उनके लिए अलग टेबल है। यानी एक्स ग्रुप को ही दो भागों में डिवाइड कर दिया, दो टेबल में डिवाइड कर दिया। तो इसमें PCDA तो कुछ करेगा नहीं, सीडीए तो कुछ करेगा नहीं, तो इसलिए इस पे अगर कुछ रिजल्ट चाहते हैं पेंशनर तो इन्हें कोर्ट केस करना पड़ेगा, या तो सुप्रीम कोर्ट या फिर एएफटी या फिर दिल्ली हाई कोर्ट, क्योंकि PCDA इसमें कुछ नहीं करेगा, क्योंकि PCDA भी काम कर रहा है भारत सरकार के आदेशों पे। तो दोस्तों इसमें भी इन्होंने यही जवाब दिया है कि किस तरीके से 6 सीपीसी में एक्स ग्रुप को लेकर चीजें निर्धारित हुई थी, फिर 7 सीपीसी में 2.57 करके चीजें निर्धारित हुई, pension सेट हुई एक्स ग्रुप को लेकर। लेकिन दोस्तों उन्होंने बता दिया कि हम इसमें ज्यादा कुछ करेंगे नहीं, क्योंकि जो orop 2 pension table बनाई गई है वो भारत सरकार के द्वारा बनाई गई है। तो अगर पेंशनर कुछ करना चाहते हैं तो ज्यादा से ज्यादा वो कोर्ट केस कर सकते हैं, PCDA इस मामले में कुछ नहीं करेगा। तो यही इस लेटर में समझा रखा है।
चलते हैं अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। फिर दोस्तों एक इंफॉर्मेशन निकल के आई है for information of beneficiary of ECHS। ECHS के जो मेंबर हैं, बेनिफिशरी हैं, medicine claim submitted with the polyclinic, अगर वो मेडिसिन का या फिर किसी ऑपरेशन का अपना मेडिकल बिल सबमिट कर रहे हैं पॉलीक्लिनिक के थ्रू, तो उसमें when process for payment are coming under observation due to GST number not mention. अगर आप पॉलीक्लिनिक में अपना बिल सबमिट कर रहे हैं मेडिकल क्लेम का, अगर उसमें जीएसटी नंबर मौजूद नहीं है तो आपके बिल रिजेक्ट हो सकते हैं। तो इसलिए जहां से आप दवाइयां खरीदें तो उसमें आप देख लें कि बिलों में जीएसटी नंबर मौजूद हो, क्योंकि कई केमिस्ट वाले होते हैं जो बिल देते हैं दवाइयों के, या फिर कहीं आप हॉस्पिटल जा रहे हैं, कहीं आपने ऑपरेशन करवाया, ट्रीटमेंट कराया, जो बिल सबमिट हुए उसमें कई बार जीएसटी नंबर नहीं होता, तो जिसकी वजह से आपको क्लेम लेने में दिक्कत होती है। तो एक बार आप सही से चेक कर लीजिए बिलों को, चाहे वो मेडिकल क्लेम बिल हो, चाहे वो मेडिसिन के बिल हो, चाहे किसी चीज के बिल हो, ट्रीटमेंट के, एक बार आप सही से चेक कर लीजिए कि जो आपको दुकानदार दे रहा है या फिर हॉस्पिटल वाले दे रहे हैं उसमें जीएसटी नंबर मौजूद है या नहीं है, नहीं तो जो आपके मेडिकल बिल है वो रिजेक्ट हो सकते हैं। तो यही चीज इसमें समझा रखी है। Beneficiary are inform to purchase medicine from medicine shop. अगर आप मेडिसिन शॉप से या फिर फार्मेसी से दवाइयां खरीदते हैं तो which are register for GST, GST से वो रजिस्टर हो, उसमें जीएसटी नंबर मौजूद हो, the GST number on their invoice, और जो बिल है उसमें भी जीएसटी नंबर होना चाहिए। Medicine claim without GST number will not be accepted at the polyclinic for processing. अगर पॉलीक्लिनिक आपके बिल्स को प्रोसेस कर रहा है क्लेम के लिए, तो अगर उसने देखा कि आपके बिल में जीएसटी नंबर नहीं है या फिर कोई और चीज मिसिंग है, तो फिर आपका जो बिल है वो प्रोसेस नहीं हो पाएगा। तो एक बार आप सुनिश्चित कर लें, चेक कर लें। चलते हैं अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। फिर दोस्तों एक नोटिस है, Aadhaar enrolment update camp for veterans is being organised by ICICI bank. यानी दोस्तों आधार एनरोलमेंट, आधार से चीजें जुड़ी चीजों को ठीक करने के लिए, अपडेट करने के लिए एक कैंप लगाया जा रहा है पेंशनर के लिए, और वो भी आईसीआईसीआई बैंकों द्वारा, और वो भी तीन दिनों के लिए, 16 सितंबर, 18 सितंबर, 19 सितंबर, एट ईसीएचएस पॉलीक्लिनिक चंडीगढ़ में। ईसीएचएस पॉलीक्लिनिक चंडीगढ़ में ये आयोजन हो रहा है, जिसमें से कुछ आईसीआईसीआई बैंक के जो कुछ लोग हैं वो ये शिविर लगा रहे हैं तीन दिन का, जिसमें आधार एनरोलमेंट, आधार से चीजें जुड़ी जो समस्याएं हैं आपकी, कुछ अपडेट कराना है तो आप करवा सकते हैं। Veteran can avail facility if desired, तो जो पेंशनर्स हैं, वेटरन्स हैं, वो जा सकते हैं 16, 18, 19 सितंबर को। कहां पर जाना है? चंडीगढ़ में आप जा सकते हैं।
ECHS polyclinic Chandigarh में। तो दोस्तों ये एक इंफॉर्मेशन थी। चलते हैं अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। फिर दोस्तों कुछ पेंशनर्स पूछ रहे हैं कि इस सितंबर 2023 पेंशन क्रेडिटेड, सितंबर की पेंशन कब क्रेडिट होगी, क्या चांसेस है सितंबर की पेंशन की क्रेडिट होने के। ये इसलिए पूछ रहे हैं, जिस तरीके से आपने अगस्त की पेंशन देखी होगी लेट लतीफ़ हुई है, उसी तरीके से काफ़ी पेंशनर्स चिंता में है कि सितंबर की पेंशन टाइम पे आएगी या नहीं आएगी। दोस्तों सितंबर की पेंशन आपकी 30 सितंबर को आनी चाहिए इस मंथ के लास्ट डे में, अगर स्पर्श के सॉफ्टवेयर में कोई तकनीकी दिक्कत ना रही तो, तो आपको ठीक टाइम पर आपको सितंबर की पेंशन मिल जाएगी। लेकिन उसके लिए आप थोड़ा वेट करिए, अभी आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, अभी दिन बाकी हैं सितंबर की पेंशन क्रेडिट होने के। बाकी जो बैंक के थ्रू पेंशन ले रहे हैं उनकी सितंबर की पेंशन 21 से 30 सितंबर के बीच में क्रेडिट हो सकती है और स्पर्श की जो पेंशन है सितंबर की वो 30 सितंबर तक क्रेडिट हो सकती है, 30 सितंबर को। तो दोस्तों ये कुछ इंफॉर्मेशन थी जो मैंने आपको दी आपके वेलफेयर से रिलेटेड। इसके रिगार्डिंग आपको और कुछ पूछना हो तो नीचे आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.